चलेगा, स्वागत है आप सभी का साइंस और टेक के इस ऑफिशियल प्लेटफॉर्म के ऊपर। जैसा कि आप देख के आज का मुद्दा समझ ही गए होंगे, जो वर्किंग पर्सन हैं वो तैयारी कैसे करें, या mppsc को जो आ, क्रैक करने की सोच रहे हैं उनके पास कुछ जिम्मेदारियां हैं, जॉब भी नहीं छोड़ पा रहे हैं और सपना भी नहीं तोड़ पा रहे हैं, तो क्या काम करें, किस तरीके से हम तैयारी करें ताकि एग्ज़ाम हमारा क्रैक हो सके। इन्हीं कुछ मुद्दों के ऊपर चर्चा करने के लिए मैं आपके साथ आया हूं। चलेगा, तो बात करते हैं जो वर्किंग वुमेन जो होते हैं या वर्किंग मैन जो होते हैं, तो सबसे पहला इनको तो अपने जहां पर कार्य क्षेत्र जो होगा, जॉब की जगह यहाँ पर होगी, आठ से लेकर दस घंटे तक इनको यहाँ पर देना पड़ेगा। यहाँ पर तो थोड़ा डिसिप्लिन लाइफ आपको यहाँ पर चाहिए होगी, तब जाके एग्जाम क्रैक यहाँ पर हो पाने वाला है। डिसिप्लिन का मतलब यहाँ पर यह है कि थोड़ा सा आपको कष्ट जरूर होगा, क्योंकि तैयारी बहुत सारे लोग करते हैं। मैं आपको कुछ ऐसी बातें बताऊंगा जो सिलेक्शन तक आपको लेकर जाएंगी। केवल तैयारी करना कि मन को केवल ये समझा लेना कि नहीं नहीं हम भी तैयारी कर रहे हैं, वैसा मैं आपको नहीं बताऊंगा। थोड़ा सा डिसिप्लिन के साथ आप समय यहाँ पर यदि दे पाएंगे तो फिर आप सक्सेस आपको सौ परसेंट मिल पाएगी, क्योंकि दो तीन बातों के ऊपर यहाँ पर फोकस कराने वाला हूँ। चलेगा, बात करते हैं जो थोड़ा सा पहले लाइफस्टाइल सुधारना पड़ेगा, जो कहीं पर कॉर्पोरेट में, कॉर्पोरेट में काम कर रहे हैं या कहीं ऐसी जगह पर ये काम कर रहे हैं जहां पर समय क्या लग रहा है, ज़्यादा समय यहाँ पे लग रहा है, समय को बचाना भी है, कैसे काम करें। तो सबसे पहले थोड़ा सा टाइम टेबल बताना चाहूँगा, अपने अपने अकॉर्डिंग इसको थोड़ा सा आप एडजस्ट कर सकते हैं, है ना, अपनी सुविधा के अनुसार। तो मॉर्निंग टाइम तो थोड़ा सा जल्दी ही यहाँ पर होगा, क्यों? क्योंकि मॉर्निंग टाइम जल्दी होगा तब जाके समय हमें मिल पाएगा। तो मॉर्निंग टाइम लगभग पाँच बजे से स्टार्ट यहाँ पर करना चाहूँगा। पाँच बजे का जो समय जो रहेगा ये हमारा उठने का समय यहाँ पर होगा, है ना। पाँच से छः के बीच में या पाँच से साढ़े पाँच के बीच में जो आपके डेली जो वर्क जो थे या डेली रूटीन वर्क जो थे, इनको आप कंप्लीट यहाँ पर कर लीजिएगा, है ना। उठना है, हल्का फुल्का आपकी जॉगिंग वगैरह करना थी, है ना, ये बेसिक काम आप यहाँ पर जरूर निपटा लीजिए इस दौरान। क्यों? क्योंकि अब आने वाले समय में थोड़ा पढ़ाई यहाँ पर हम करेंगे। सुविधा के अनुसार पंद्रह बीस मिनट इसको आप थोड़ा सा और यहाँ पर बढ़ा सकते हैं, क्योंकि मॉर्निंग का समय थोड़ा सा पढ़ाई के लिए आपको तो निकालना ही पड़ेगा। तो मेरे ख्याल से जो भी लोग जॉब पर जा रहे होंगे कम से कम ये आठ के बाद नौ बजे से जा रहे होंगे, जो पहले जा रहे होंगे थोड़ा सा कम समय मॉर्निंग में यहाँ पर मिलेगा। यदि आपने और समय भी लगा दिया, छः बजे से यदि आप पढ़ने के लिए बैठ रहे हैं तो छः से आठ का जो एएम का जो शिफ्ट है, ये दो आवर यहाँ पे आपको पढ़ने के लिए मिनिमम निकालने पड़ेंगे किसी भी कंडीशन में, क्योंकि सोने में क्या हो रहे थे, व्यस्त हो रहे थे ये घंटे। तो मॉर्निंग का छः से आठ का समय आप निकालिएगा। आठ के बाद मैं आपको बिल्कुल नहीं टोकने वाला हूँ शाम के छः बजे तक, है ना। हो सकते कई लोग दस बजे जाएं तो छः बजे लौटे, हो सकता कई लोग नौ बजे यहाँ पर निकलें।
तो सुबह का दो, दो घंटा पढ़ाई के लिए आपको यहाँ पर मिलने वाला है। अब यहाँ से आठ के बाद शाम के छः बजे का समय मैं आपसे बिल्कुल भी यहाँ पर नहीं ले रहा हूँ। ये तो ये आपका हो गया वर्किंग आवर यहाँ पर हो गया है ना। आपके जो कार्य क्षेत्र में जो आपने काम किया है ये वो समय यहाँ पर हो गया, करीब आठ घंटे से ज़्यादा का समय यहाँ पर है, है ना। आठ घंटे का पूरा पूरा समय में आपको यहाँ पर है, क्योंकि बारह से छः ये हो गया और दो यहाँ पर ये आपको ये बच रहा है। तो यदि आपका यहाँ से समय दस बजे आप जा रहे हैं तो आठ बजे आप कर लीजिएगा और यहाँ पर आप दो घंटे या एक घंटे पढ़ाई को और बढ़ा लीजिएगा, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। आ रही बात समझ में? तो ये जो समय जो आपको दिखाई दे रहा है ये ये समय थोड़ा सा ऊपर नीचे फ्लेक्सिबल आपके पास टाइम, कुछ लोग ग्यारह बजे जा रहे हैं तो यहाँ समय आप बढ़ा लीजिएगा, रात को दस बजे लौट रहे हैं तो यहाँ पर समय आपका क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा, यहाँ पर कम हो जाएगा समय। तो यहाँ पर आप ग्यारह बजे जाइएगा, आप थोड़ा सा अपने हिसाब से समय देख सकते हो। तो मॉर्निंग में कम से कम दो घंटे का समय बिल्कुल आप निकालिएगा। मैं इसी के अभी अकॉर्डिंग यहाँ पर चल रहा हूँ, छः बजे आप आ गए, मान लो सात बजे भी आ गए, तो रात को नौ बजे से दो से ढाई घंटे का समय फिर आप निकालिएगा। आठ बजे से निकालेगा समय ग्यारह पी एम का, लगभग तीन घंटे का समय ये रहेगा, या आपने बहुत कटौती भी यहाँ पर कर दी तो दो घंटे का समय आपको यहाँ पर मिलने वाला है। तो मैं आपको ज़्यादा नहीं बोलूँगा, जो वर्किंग पर्सन तैयारी कर रहे हैं मैं उनको यही बोलूँगा, या तो मैक्सिमम पाँच घंटे या चार घंटे पढ़ाई करके भी आप अपने एग्जाम को क्रैक कर पाएंगे। मगर ये कब हो पाएगा? ये हो पाएगा डेली उसी पैटर्न पे आप रोज अप्लाई करेंगे। सुबह दो घंटे दे दिए, शाम को दो से तीन घंटे दे दिए। कुछ लोग नौ से पढ़ेंगे दो घंटे, क्योंकि नौ के बाद आपको फिर सोना ही यहाँ पर पड़ेगा, क्योंकि एक घंटा यहाँ बचा और पाँच घंटा छः घंटे की नींद सफिशिएंट यहाँ पर होगी। तो जो वर्किंग पर्सन वर्किंग पर्सन है चार से पाँच घंटे में बड़ी आराम से एग्जाम को क्रैक कर सकते हैं। सर इतने विश्वास से कैसा बोल रहे हैं? इसलिए बोल पा रहा हूं क्योंकि वर्किंग पर्सन है, इसको अपनी जिम्मेदारियां पता हैं। अच्छा, ब्रेन का डेवलपमेंट तो बिल्कुल यहाँ पे मैच्योर ये हो चुका है, अब इसको ये पता है कि भाई अब हम तैयारी यहाँ पर करने वाले हैं तो हमें सिलेक्शन हमें ही चाहिए। अब यहाँ पे डिस्ट्रैक्शन नाम की ऐसी कोई भी चीज़ आपको देखने को नहीं मिलेगी, क्योंकि अब इस एज में ये व्यक्ति पहुँच चुका है, क्योंकि अडल्ट यहाँ पर ये व्यक्ति हो चुका है, है ना, जिम्मेदारियां भी इसको अपनी पता है। तो चार से पाँच घंटे का समय बहुत सफिशिएंट समय यहाँ पर होता है पढ़ाई करने के लिए। दूसरी बात यहाँ पर ये आती है कि सर पढ़ाई हम किस तरीके से यहाँ पे करें ताकि हमें यहाँ पर मिले सिलेक्शन। तो यहाँ पर पढ़ाई जो आप करेंगे, तो यदि आपने पहले कभी तैयारी करी है तो वेल एंड गुड, बहुत अच्छी बात है, आपको नॉलेज है। यदि आपको नॉलेज नहीं है तो आपको मेंटोरशिप चाहिए ही होगी। क्यों? कम समय में आपको सफलता अर्जित करनी है तो आप बैठ के किताबें तो पढ़ नहीं सकते हो क्योंकि समय बहुत कम है। किताबें पढ़ने बैठोगे कभी एक घंटा डेढ़ घंटा निकल जाएगा, पता भी आपका नहीं चलने वाला है।
तो यहाँ पर आपको चाहिए प्रॉपर गाइडेंस चाहिए या मेंटरशिप चाहिए। अब गाइडेंस प्रोग्राम आप कहीं से भी ले सकते हो भाई, है ना। बहुत सारे संस्थान हैं जो ऑनलाइन भी तैयारी करा रहे हैं, ऑफलाइन भी तैयारी करा रहे हैं, ये बहुत मस्ट है। दूसरा, एग्जाम को क्रैक करने के लिए आपके पास होने चाहिए नोट्स, और नोट्स भी कैसे कंप्लीट, कंप्लीट नोट्स आपके पास होने चाहिए। और फिर आपको पढ़ना है क्या, केवल और केवल नोट्स आपको पढ़ना है, यहाँ वहाँ बिल्कुल भी भटकाव नहीं होना चाहिए जीवन में। केवल और केवल और केवल आपको पढ़ना है क्या, नोट्स यहाँ पे पढ़ने। क्यों? अच्छे जो नोट्स जो होंगे, दस किताबें जो होंगी, दस किताबों से मिलाकर हमने तैयार किए हैं ये नोट्स। तो हमें क्या पढ़ने हैं, केवल नोट्स पढ़ने हैं। अब हमें क्या करना, लेंस की तरह फोकस करना है, उसी को बार बार पढ़ोगे, समय आपके पास लिमिटेड है, तब आपका सिलेक्शन कोई भी नहीं रोक सकता है। यदि इस रूटीन को आप फॉलो करोगे, मतलब चार से पाँच घंटा डेली पढ़ने के लिए, लिखने के लिए नहीं, केवल याद करने के लिए वो समय है, है उसमें लिखना बिल्कुल भी जुड़ा हुआ नहीं है। तो नोट्स यदि आपके पास है, कंप्लीट नोट्स आपके पास, इन्हीं को आप बार बार रिवाइज आप कर रहे हो तो सौ परसेंट सिलेक्शन होगा। नोट्स के साथ आपके पास होनी चाहिए टेस्ट सीरीज, ये आपके पास मौजूद होनी चाहिए। यदि आप प्री की तैयारी कर रहे हो, यदि आप मेंस की तैयारी क्यों ना कर रहे हो, तो ये टेस्ट सीरीज होनी चाहिए आपके पास। प्री या मेंस की टेस्ट सीरीज आपके पास मौजूद होनी चाहिए, है ना, ताकि आपको ये पता चले कि हम किस तरीके से तैयारी कर रहे हैं, आपका अपना आकलन भी आप यहाँ पर कर सको। तो टेस्ट सीरीज होना क्या है, बहुत ज़्यादा जरूरी है, प्री की और मेंस की। अब बात ये आती है कि सर इस तरीके से तैयारी कौन-कौन कर सकता है, तो वर्किंग पर्सन कर सकते हैं, इसमें हाउस वाइफ भी यहाँ पर शामिल होती हैं, तो वो भी इस तरीके से यहाँ पे तैयारी कर सकते हैं। इस तरीके से तैयारी करने पर ही सिलेक्शन होता है, अदरवाइज तो फिर केवल मन में यही लगा रहता कि हम तैयारी कर रहे हैं, बस सिलेक्शन नहीं होगा। तैयारी इस तरीके से करने में सिलेक्शन होगा। फिर कुछ लोगों का क्वेश्चन होता कि सर इतनी अच्छी स्ट्रेटजी बता रहे हैं आप, तो आप भी कर लें तैयारी। तो फिर उनके लिए बता दूं कि mppsc में एक एज लिमिट होती है, है ना, उस एज के बियॉन्ड यदि आप पहुंच जाओगे तो आप एग्जाम नहीं दे सकते हो। मैक्सिमम एज मेरे ख्याल से बत्तीस साल आपको जनरल कैटेगरी में देखने को मिलेगी, और उसमें पाँच साल का रिलैक्सेशन मिला हुआ है, ओबीसी एससी एसटी के लिए मिला हुआ है। अरे बात समझ में, तो एक लिमिटेड एज होती है, तो उसी एज के दायरे में रहकर आप तैयारी यहाँ पर कर सकते हैं। अब कुछ क्वेश्चन थे, आ, मैं देख रहा था एक वीडियो में जो आप लोगों ने यहाँ पर पूछे थे। तो क्वेश्चन नंबर एक यहाँ पर था कि आ, सर हाउसवाइफ के लिए।
या वर्किंग पर्सन के लिए। तो जो मैंने पूरा रूल बताया है हाउस वाइफ या वर्किंग पर्सन का ही पूरा ये रूल है। फिर एक क्वेश्चन ये आया था कि सर हम हाउस वाइफ हैं, हमें मॉर्निंग में पाँच बजे से उठना पड़ता है, तो हम आपका ये फॉलो नहीं कर सकते हैं टाइम टेबल। तो हाउस वाइफ के लिए मैं आपको बता दूं, चलिए मान लिया मैंने पाँच बजे आपको उठना पड़ता है, मगर फिर एक समय आपके पास आफ्टरनून का भी तो होता है, जो एक वैक्यूम पीरियड होता है। यदि आप वहाँ पे मैनेज कर पा, नहीं कर पा रहे हैं तो यहाँ आपको करना पड़ेगा क्या, मैनेज करना पड़ेगा समय, क्योंकि बच्चे चले गए स्कूल या बच्चे स्कूल से लौट कर भी आ गए हैं, वो अपने कोचिंग या ट्यूशन में जा रहे हैं, हस्बैंड चले गए हैं अपने ऑफिस वगैरह चले गए हैं, मगर जो दोपहर का समय है फिर आपका, तो वो मॉर्निंग का शेड्यूल है उसको आप दोपहर में शिफ्ट कर लीजिएगा, दोपहर में आप पढ़ाई करिएगा यदि एग्जाम क्रैक करना है तो। और ये बात समझ में, क्योंकि मैंने कमेंट देखे थे, कुछ लोगों ने बोला कि सर हम तो हाउस वाइफ हैं, हमारा काम भले काउंट नहीं होता है मगर हम सुबह से काम करते हैं। मैंने बोला बहुत बढ़िया, सुबह से काम करते हैं, मगर दोपहर का समय जो आपको मिलेगा उसमें मॉर्निंग का जो आ, बोलना चाहिए कि वहाँ क्षति हो रही है, तो पूर्ति यहाँ पर दोपहर के समय बिल्कुल आप करिएगा। पर एक दो क्वेश्चन पूछा था कि सर मैं टीचिंग कर रहा हूँ, मैं बच्चों को पढ़ा रहा हूँ, क्या मैं पीएससी की तैयारी कर सकता हूँ? तो ऐसे लोग जो टीचिंग कर रहे हैं, अब टीचिंग का सब्जेक्ट क्या है डिपेंड करता है। मान लो आप टीचिंग कर रहे हैं कॉलेज में, एमबीए वालों को पढ़ा रहे हैं या अदर कैटेगरी वालों को पढ़ा रहे हैं जिसका हमारे पीएससी सिलेबस से ज़्यादा कुछ लेना देना नहीं है, तो फिर मैं उस टीचिंग को आ, वर्क में ही काउंट करता हूँ। मेरी बात आपको समझ में आ रही है? मान लो कोई कॉलेज में पढ़ा रहा है, बीबीए वालों को पढ़ा रहा है, कोई एमबीए वालों को पढ़ा रहा है, कोई गेट वालों को पढ़ा रहा है, कोई नीट आईआईटी वालों को पढ़ा रहा है, उसका इससे कुछ लेना देना है नहीं पीएससी से खास, तो उसको मैं क्या काउंट करता हूं, उसको मैं यही काउंट करूंगा कि आप क्या कर रहे हैं, आठ से नौ घंटे की जॉब ही यहां पर कर रहे हैं। आई बात समझ में? टीचिंग यदि आप कर रहे हैं, यदि स्कूल की कर रहे हैं या नॉन टेक्निकल कर रहे हैं, नॉन टेक्निकल का मतलब यहाँ पर है किसी एग्जाम की तैयारी आप कराते हैं, स्टेट पीएससी की, यूपीएससी की, रेलवे की, एसएससी की, तो बहुत कुछ आपको मदद यहाँ पर मिल सकती है, है ना। तो टीचिंग जो करा रहे हैं तो मैंने दोनों बातों को बता दिया, टीचिंग कहाँ की टीचिंग हो रही है, कहाँ पर आपको मदद ये मिल सकती। फिर यहाँ पर एक और क्वेश्चन आया था कि सर हम तो पुलिस डिपार्टमेंट में हैं, हम तो पुलिस डिपार्टमेंट में हैं, हम कैसे तैयारी करें? तो जो देखो, जो पुलिस डिपार्टमेंट में हैं वो भी तैयारी कर सकते हैं। थोड़ा सा रूल स्ट्रिक्ट आपको बनाना पड़ेगा। यदि आपकी ड्यूटी चेंज हो रही है तो अपने रूल को फ्लेक्सिबल आप करिएगा। सुबह की शिफ्ट है, रात की शिफ्ट है, तो रात में जहाँ पर भी है वहाँ पर आप पढ़ाई करिएगा। इतना ज़्यादा कुछ समय में मान सकता हूँ कि भाई चुनाव के समय कुछ ऐसे समय होंगे जहाँ पे आपको बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी, बाकी समय आपको भी समय मिलता है। ऐसा नहीं होता है कि पुलिस वालों को भी बहुत ज़्यादा काम ज़्यादा ओवर काम कराया जाए, कुछ समय होते हैं ऐसे, है ना, मगर उसके बावजूद भी समय यहाँ पर तैयारी करने को मिलेगा। हाँ, बस बात वही है कि आपका निश्चय अंदर से होना चाहिए, दृढ़ निश्चय आपका होना चाहिए, तब आप तैयारी यहाँ पर सही तरीके से कर पाएंगे। अच्छा, फिर एक और क्वेश्चन आया था कि सर आपने जो टाइम टेबल बताया है ना, हम तो रहते हैं बड़ी सिटी में रहते हैं, हम तो ट्रैवलिंग बहुत करते हैं, हमारा जो सफ़र जो होता है इसी में सर हमें लग जाते हैं चार घंटे, दो घंटे जाने में लग जाता है और दो घंटे आने में लग जाता है। सर सफ़र में मैंने कहा क्या काम करते हो कि सर हम या तो वीडियोस देखते हैं, या तो कुछ मूवीज़ डाउनलोड कर लेते हैं, या तो हम गाने सुनते हैं, बस। उसकी जगह आपको क्या काम करना है, यदि किसी को सफ़र में समय लगता है ज़्यादा, दो घंटे का, तीन घंटे का, चार घंटे का, तो लेक्चर को रिकॉर्ड करके, लेक्चर जो कहाँ से भी आप तैयारी कर रहे हो उसको आप सुनते जाइए, है ना, या क्वेश्चन पेपर आप लगाते जाइए। दूसरा काम यहाँ पे ये कर सकते हैं। तीसरा काम आप ये कर सकते हो, सुबह सुबह आपने कुछ पढ़ाई की थी, है ना, पढ़ाई करने पर आपको लगा था कि हमने चार बातें यहाँ पर देखी हुई थी, ये हमें याद करनी, इसके ये पॉइंट थे, उन पॉइंट को छोटे से कागज़ में लिख कर रख लीजिएगा। ट्रेन में बैठे हैं, मेट्रो में बैठे हैं, बस में बैठे हैं, उसको देखते हुए जाइएगा। तो इस समय का भी क्या कर सकते हो आप, यूटिलाइजेशन आप कर सकते हो। अब इच्छा तो चाहे आपकी होनी चाहिए, रास्ते तो हजार यहाँ पर मिलेंगे, मगर पहली इच्छा आपकी होनी चाहिए। अब फिर कई लोग बोलते हैं कि सर बहुत काम कर लिया, आराम करना है, तो थोड़ा सा मैंने आपको पहले ही बताया, थोड़ा सा कष्ट जरूर होगा, मगर इस तरीके से आप तैयारी यदि आप करेंगे तो सौ परसेंट सफल आप यहाँ पर होंगे। तो वही मैं आपको बता रहा था, मॉर्निंग में करीब समय आप निकालिए, मिनिमम बोला मैंने दो घंटे, और इवनिंग में समय निकालिए दो से तीन घंटे का यदि आप समय इतना आप निकाल पा रहे हैं तो आप आसानी से एग्ज़ाम को क्रैक कर सकते हैं, है ना। क्यों? क्योंकि ब्रेन का डेवलपमेंट भी अच्छा खासा हो चुका है, एक ही बार में पढ़ने में चीज़ें भी आपको समझ में आ रही हैं। मगर ये बातें तब होंगी जब आप कहीं ना कहीं गाइडेंस प्रोग्राम से आप जुड़े होगे या किसी से आप मेंटोरशिप आप ले रहे हो, कहीं से भी ऑनलाइन हो ऑफलाइन हो, प्रॉपर नोट्स आपके पास हो और टेस्ट सीरीज आपने कहीं ज्वाइन करी हो, सौ परसेंट एग्जाम यहाँ पर निकलता है। जब एग्ज़ाम निकालने की धुन बन जाती है तो फिर अन्य बातों में ध्यान नहीं जाता है, है ना। चाहे फिर आपका मोबाइल हो, फिर चाहे आपका टीवी हो, चाहे सोशल मीडिया हो, फिर वहाँ पर ध्यान बिल्कुल भी नहीं जाता। बार बार अंदर से एक ही आवाज़ आती रहती है। कौन सी आवाज़ आती रहती है कि नहीं एग्ज़ाम क्रैक करना है, एग्ज़ाम क्रैक करना है, एग्ज़ाम क्रैक करना है। आ रही बात समझ में? तो ये है, इस तरीके से यदि आप थोड़ा डिसिप्लिन के साथ आप काम करेंगे तो सौ परसेंट आप यहाँ पर सफल हो जाएंगे। आ रही बात समझ में? तो I hope आपको ये बात तो समझ में आई होगी कि थोड़ा सा हार्ड वर्क जो आप कर रहे हो वहाँ से समय निकालना पड़ेगा आपको, है ना। अब ये भी हो सकता है, मान लो कई लोग जो हैं थोड़ा सा फ्लेक्सिबल ड्यूटी आवर होते हैं, फ्लेक्सिबल ड्यूटी टाइम होता है जहाँ पर वो थोड़ा सा आराम रिलैक्स भी हो जाते हैं, चिल भी रहते हैं, तो एक आध पतली सी किताब या नोट्स हाथ से लिखे हुए आप ले जा सकते हो, है ना। अपनी वहाँ पर टेबल के सामने लगा लिए तो फ्री बैठे तो उसको आप देखो थोड़ा सा, उसी को आप रिवाइज करो, उसी का चिंतन मनन करो आप। इस तरीके से यदि आप काम करते हैं तो सौ परसेंट एग्जाम क्रैक होता है, है ना। तो इन बातों को बिल्कुल आप फॉलो करिएगा जो भी तैयारी कर रहे हैं। ऐसा बिल्कुल नहीं होता कि जो बच्चे तैयारी कर रहे हैं उनका भी निकलता। मैं ऐसे लोगों को भी जानता हूं जिन्होंने पैंतीस सैंतीस साल में भी एग्जाम को यहाँ पे क्रैक किया और अच्छी रैंक लेकर आए हैं। मतलब नए लड़कों को पछाड़ा है, नए लड़कों को पीछे किया है। तो इस बात का बिल्कुल आप भरोसा अपने ऊपर रखिएगा कि भले आप काम कर रहे हैं, आपको अनुभव ज़्यादा है, आपने चीज़ें ज़्यादा देखी हैं, आप में ज़्यादा डाइवर्सिटी आप में है, तो आपको याद भी बहुत जल्दी यहाँ पर होता है। ठीक है, इस तरीके से आप तैयारी करेंगे तो सौ परसेंट एग्जाम क्रैक होगा। ठीक है, चलेगा। तो मुलाकात करते हैं फिर किसी नए वीडियो।